Shabd Vichar. बच्चों, आप लोग आपस में बातचीत कैसे करते हैं? हम बोलकर आपस में बात करते हैं। हम्म, आप लोग क्या बोलते हैं? हम शब्दों को बोलते हैं। बिल्कुल सही। बच्चों, आज हम Shabd Vichar के बारे में पढ़ेंगे। विचार व्यक्त करने के लिए अथवा बात करने के लिए शब्दों की आवश्यकता होती है। ध्वनियों का स्वतंत्र रूप से कोई अर्थ नहीं होता। दो या दो से अधिक वर्ण मिलकर एक सार्थक शब्द का निर्माण करते हैं। आइए देखें कि सार्थक शब्द कैसे बनते हैं। कल शब्द का निर्माण कितने शब्दों से हुआ है? क जमा अ जमा ल जमा अ को जोड़कर कल शब्द बनता है। र जमा आ जमा क जमा ए जमा श जमा अ को मिलाने पर राकेश शब्द का निर्माण होता है। न जमा अ जमा द जमा ई को मिलाने पर नदी शब्द बनता है। दिए गए शब्द स्वर एवं व्यंजन वर्णों के मेल से बने हैं। ये शब्द स्वतंत्र रूप से अपना अर्थ रखते हैं। यही शब्द जब वाक्य में प्रयुक्त होते हैं तो वे पद कहलाते हैं। अब हम शब्दों के प्रकार के बारे में जानेंगे। शब्द दो प्रकार के होते हैं, सार्थक शब्द, निरर्थक शब्द। सार्थक शब्द। सार्थक शब्द वे होते हैं जिनका कुछ निश्चित अर्थ होता है। सार्थक शब्दों का भाषा के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। उदाहरण के लिए नदी, लड़का, कपड़े, औजार। दिए गए शब्दों का एक निश्चित अर्थ है, अतः ये सभी शब्द सार्थक शब्द हैं। निरर्थक शब्द। ये वे शब्द होते हैं जिनका कोई निश्चित अर्थ नहीं होता है। निरर्थक शब्दों को प्रायः बोलचाल की भाषा में प्रयुक्त किया जाता है, जैसे चाय वाय, बोलचाल, फोटो शोटो, सोफा सूफा, साग सूग। दिए गए शब्दों में वाई, चाल, शोटो, सूफा, सूग आदि निरर्थक शब्द हैं। इनका कोई अर्थ नहीं होता, बस इनका प्रयोग बोलचाल की शैली में होता है। शब्दों के भेद। लता हिंदी की किताब पढ़ रही थी, तभी सिद्धार्थ आता है।
लता, तुम क्या पढ़ रही हो? मैं शब्दों के भेद के बारे में पढ़ रही हूँ। शब्दों के भेद? ये क्या होता है? शब्दों के भेद के बारे में मैं तुम्हें बताती हूँ। शब्दों के भेद तीन आधार पर किए जाते हैं। व्युत्पत्ति के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर, प्रयोग के आधार पर। व्युत्पत्ति के आधार पर शब्द तीन प्रकार के होते हैं। रूढ़ शब्द, ये शब्द खंड कर देने पर निरर्थक हो जाते हैं। यौगिक शब्द, ये शब्द अन्य शब्दों के मेल से बनते हैं। इस प्रकार के शब्द संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय आदि से बनाते हैं। इनके खंड पर भी अर्थ निकलता है। योग रूढ़ शब्द, ऐसे शब्द जो किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हैं, योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। उत्पत्ति के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर चार प्रकार के शब्द होते हैं। तत्सम शब्द, संस्कृत भाषा के वे शब्द जो बिना किसी परिवर्तन के हिंदी भाषा में प्रयुक्त होते हैं, तत्सम शब्द कहलाते हैं। तद्भव शब्द, वे शब्द जिसमें संस्कृत से हिंदी भाषा में आते-आते कुछ अंतर आ जाता है, तद्भव शब्द कहलाते हैं। देशज शब्द, ये शब्द ग्रामीण जन समुदाय द्वारा बोली गई हिंदी द्वारा हिंदी भाषा में आए हैं। विदेशी शब्द, ये शब्द विदेशी भाषा से हिंदी भाषा में थोड़े बहुत परिवर्तन के साथ आ गए हैं। प्रयोग के आधार पर, प्रयोग के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं। विकारी शब्द, जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक, काल आदि के कारण परिवर्तन आ जाता है, विकारी शब्द कहलाते हैं।
अविकारी शब्द। वे शब्द जिनमें लिंग, वचन, कारक, काल आदि के कारण कोई परिवर्तन नहीं आता और वे एक ही रूप में प्रयुक्त होते हैं, वे अविकारी या अव्यय शब्द कहलाते हैं।